पता है लाइफ इतनी कॉम्प्लिकेटेड क्यों होती है और क्यों हम इतने कंफ्यूज रहते हैं अपनी लाइफ को लेकर? हमें समझ में नहीं आता है कि आखिर ये ज़िंदगी हमसे चाहती क्या है। वो इसलिए कि दूसरों और दुनिया को समझने में तो हम पूरी अपनी ज़िंदगी निकाल देते हैं, लेकिन वो जिसको समझना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, जिसको जानना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, हम उसकी तरफ बिल्कुल अटेंशन नहीं पे करते। वो होते हैं हम खुद। और जब हम खुद को जानते हैं, खुद को पहचानते हैं, तो हमारी लाइफ की मोस्ट ऑफ the problems अपने आप सॉल्व हो जाती हैं और हम खुद को अपना बेटर वर्जन, अपग्रेडेड वर्जन बनाते हैं। तो इसलिए अगर आप उन लोगों में से हैं जो अपनी लाइफ को बेटर बनाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी, खुद को अपग्रेड करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद लेते हैं, तो आज के वीडियो में मैंने आपके लिए ही एक 6 स्टेप प्रोसेस शेयर किया है, जिसको फॉलो करके आप अपने real self को आइडेंटिफाई करोगे, खुद को डिस्कवर कर सकोगे, ताकि आप इस लाइफ को फुल एंजॉय कर सको। मगर वीडियो शुरू करने से पहले इनकेस आप मेरे चैनल पे आज पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक ज़रूर कर देना। मैं इस चैनल पे ऐसे ही वीडियोस अपलोड करती हूँ जो हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करके हमें हमारे हायर self से कनेक्ट कराने में सपोर्ट करते हैं। So without any further delay let's begin. तो खुद को पहचानने के लिए जो पहला काम आपने करना है वो है swot analysis. SWOT analysis basically एक बिजनेस स्ट्रैटेजी टूल है जो कि अपने कॉम्पिटिशन्स के साथ अपनी स्ट्रैटेजीज को एनालाइज करने के लिए मोस्टली ऑर्गेनाइजेशंस फॉलो करती हैं। लेकिन ये सिर्फ बिजनेस ही नहीं, हमारी पर्सनल लाइफ को डिजाइन करने में भी उतना ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। ये हमारी पर्सनल डेवलपमेंट और करियर में हमने क्या डिसीजन लेने हैं उस प्रोसेस को गाइड करता है। swot analysis में हमें एक 5 स्टेप प्रोसेस फॉलो करना होता है, लेकिन उससे पहले हमें इस बात का ध्यान रखना है कि जब हम ये एनालिसिस करने बैठे तो हम कहीं शांत एकांत में बैठे जहां हमें कोई डिस्टर्ब ना करे। दूसरा, हमारे पास नोट डाउन करने के लिए कुछ हो, या तो हमारा लैपटॉप हो हमारे पास, या फिर हमारे पास पेन पेपर कुछ भी, पेंसिल हमारे पास कुछ हो जहां हम लिख सकें। क्योंकि अगर आप लिखोगे रादर देन आप मेंटली अगर इस एनालिसिस को करोगे तो उसके बेनिफिट्स ज़्यादा आएंगे, आपको ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। और swot analysis को करने से पहले आपको ये भी डिसाइड करना है कि आपको ना अपनी लाइफ में क्या पॉजिटिव चेंज या क्या बेटर आप करना चाह रहे हो। जैसे कि आप अपने करियर में कोई डिसीजन लेना चाहते हो, या फिर पर्सनल ग्रोथ से रिलेटेड कोई डिसीजन लेना चाहते हो, वो करना चाहते हो, या फिर आप अपने रिलेशनशिप्स को इंप्रूव करना चाहते हो, या फिर अपने फाइनेंशियल फ्यूचर को प्लान करना चाहते हो। तो आप अपनी लाइफ में जो आउटकम चाह रहे हो, self discovery से जो आप चाहते हो आपको मिले, वो आपको लिख लेना है। तो swot analysis का फर्स्ट स्टेप होता है कि लिस्ट योर स्ट्रेंथ, यानी आपकी जितनी भी स्ट्रेंथ्स हैं या आपके पास आपको लगता है कि फैसिलिटीज़ हैं, रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, कोई आपके पास एक्स्ट्रा स्किल है, talent है, इनबॉर्न talent है, या फिर आपने कोई स्पेशलाइजेशन की हुई है, ये सब आपको आइडेंटिफाई करके जितनी ज़्यादा हो सके वो लिखनी है। आप ये देख सकते हो कि मैंने किस चीज़ में स्पेशलाइजेशन की है, या फिर कौन सी ऐसी चीज़ है जिसके लिए मुझे बहुत ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट्स मिलते हैं, ऐसा क्या क्वालिटी है मेरे अंदर, या फिर आपकी कुछ पिछली पास्ट की जो अचीवमेंट्स हैं आप उन पर रिफ्लेक्ट कर सकते हो कि वो जो आपने अचीव किया उसके पीछे आपकी क्या क्वालिटी थी जिसने आपको सपोर्ट किया। तो कुछ भी क्वालिटी हो सकती है, आप हार्ड वर्कर हो सकते हो, क्विक लर्नर हो सकते हो, या फिर अब इजीली फ्रेंड्स बना सकते हो, आपका बहुत अच्छा नेटवर्क हो सकता है, आपके पास फैमिली की सपोर्ट हो सकती है। तो जब आप ये लिस्ट बनाओगे अपनी स्ट्रेंथ की, तो ये आपके एक तो self कॉन्फिडेंस को बूस्ट करेंगे, जिससे कि आप अपने गोल्स को अपनी लाइफ में और ज़्यादा तेज़ी से अचीव करना शुरू कर देते हो। तो अपनी स्ट्रेंथ्स को आइडेंटिफाई करने के बाद हम स्टेप टू पे चलेंगे, जहाँ पे हमको हमारी सारी वीकनेस लिखनी है कि आपके अंदर क्या क्या कमजोरियाँ हैं, यानी वो एरियाज जहाँ पे कि आप चाहते हो इंप्रूवमेंट्स होना। जैसे कि आपको फियर ऑफ पब्लिक स्पीकिंग हो सकता है, आपको डर लग सकता है लोगों से बात करने में, या फिर कुछ ऐसे टेक्निकल स्किल्स हो सकते हैं जो कि आपको आपके प्रोफेशन में अपग्रेड करेंगे, आपको उसमें और ज़्यादा आगे लेकर जा सकते हैं, लेकिन वो अभी तक आपने खुद को अपग्रेड नहीं किया है, वो अभी तक नहीं सीखे हैं, वो आपकी वीकनेस हो सकती है। या फिर आपकी प्रोक्रास्टिनेशन करने की हैबिट, कुछ ऐसी हैबिट जो आपको लगता है कि वो आपको वीक बनाती हैं, आपकी कमजोरी हैं, जिनको कि आप इम्प्रूव करना चाहते हो, वो क्वालिटीज़ जो आपको अपने अंदर पसंद नहीं है, जिनकी वजह से आपको लगता है कि आप अपना जो बेस्ट है वो परफॉर्म नहीं कर पाते हो, अपनी बेस्ट लाइफ नहीं जी पा रहे हो, आपके रिलेशनशिप्स उससे स्पॉइल हो जाते हैं, जैसे कि आप बहुत जल्दी रिएक्ट कर जाते हो, या फिर ओवर थिंकिंग की हैबिट है जिसकी वजह से आप प्रोडक्टिव नहीं रह पाते हो। तो ये सारी आपको एक लिस्ट बनानी है कि आपके अंदर आपको क्या-क्या लगता है वीकनेस है, और इसका पर्पस खुद को क्रिटिसाइज करना नहीं है, बल्कि उन एरियाज को आइडेंटिफाई करना है जिनमें कि हमने इंप्रूवमेंट करनी है, जो कि हमें एक डायरेक्शन प्रोवाइड करेगा लाइफ में कि हमको लाइफ में कैसे खुद का बेटर वर्जन बनना है, कैसे अपनी लाइफ को बेटर बनाना है, ताकि अपने फुल पोटेंशियल को यूज़ करके आप चांसेस ऑफ फेलियर्स जो हैं उनको कम कर सको। और, और भी अच्छा होगा कि आप किसी क्लोज फ्रेंड या किसी फैमिली मेम्बर या जो भी आपको लगता है कि आपको बहुत सपोर्ट करते हैं, उनकी भी राय ले सको एक बार कि उनको क्या लगता है कि मेरे अंदर क्या-क्या स्कोप ऑफ इंप्रूवमेंट है। थर्ड स्टेप है टू आइडेंटिफाई योर अपॉर्चुनिटीज़। ऐसी कौन-कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ या मौके हैं जिनको आपको लगता है कि आप यूज़ करके बेटर कर सकते हो अपनी लाइफ को भी और ख़ुद को भी, कि आप अपने नेटवर्क को इंक्रीज़ कर सकते हो, कि कोई नया स्किल सीख सकते हो, या फिर खुद के अंदर कोई चेंजेस ऐसे हैं जो लेकर आ सकते हो। इन शॉर्ट वो हर तरीका, वो हर पॉसिबल काम जिससे कि आप अपने डिजायर्ड आउटकम तक पहुंच रहे हो, वो आपको यहाँ पर लिखने हैं। फोर्थ स्टेप पे आपको अपने थ्रेट्स आइडेंटिफाई करने हैं। थ्रेट्स यानी कि चैलेंजेस जो कि एक तरह से एक बाधा बन सकते हैं, रोड ब्लॉक बन सकते हैं आपके उस गोल तक पहुंचने की जर्नी में। वो थ्रेट्स कुछ भी हो सकते हैं। हो सकता है कि आपने कुछ नया आइडेंटिफाई किया कि मुझे ये काम करना है, उसके लिए मुझे नया स्किल सीखना है, तो हो सकता है उसकी वजह से आपको एक्स्ट्रा टाइम डिवोट करना पड़े, जिसकी वजह से आपके रिलेशनशिप सफ़र करें, वो एक थ्रेट हो सकता है। या हो सकता है कि बहुत ज़्यादा काम आप इतने सारे कर लो तो आपकी मेंटल हेल्थ सफ़र करना शुरू हो जाए, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होना शुरू हो जाए क्योंकि आप बहुत ज़्यादा थकना शुरू हो जाओ, रेस्ट के लिए आपके पास टाइम ना बचे, या आपकी हेल्थ से रिलेटेड कुछ ऐसे इश्यूज हैं जो आपको लगता है कि वो एक थ्रेट या एक चैलेंज हो सकते हैं आपके उस डिज़ायर्ड आउटकम तक पहुंचने के, तो वो सारे थ्रेट्स जो हैं आपको यहाँ लिखने हैं। तो ये तो हुए four steps, strength, weakness, opportunity और थ्रेट। ये सब आपने आइडेंटिफाई किए in relation to your desired outcome जो आपने पहले डिसाइड किया। फाइनल स्टेप होगा swot analysis का, जिसमें कि आपको दो काम करने हैं, मैचिंग एंड स्पिनिंग। मैचिंग में आपको जो आपके इनर क्वालिटीज हैं और जो आपके फ्लॉज हैं, यानी कि जो आपकी स्ट्रेंथ थी और जो आपकी वीकनेस थी, उनको एक्सटर्नल कंडीशंस के साथ मैच करना है। जैसे कि अगर मैं चाहती हूँ कि जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, जो मेरे यूट्यूब फैमिली का पार्ट हैं आप सब, आप सब खुश हो, मैं आपकी लाइफ में वैल्यू एडिशन कर सकूं, तो उसके लिए मेरे पास जो स्ट्रेंथ है वो ये कि मैं हार्ड वर्किंग हूँ, और अपॉर्चुनिटी मेरे पास क्या है कि मुझे क्वालिटी कंटेंट क्रिएट करना है ताकि मैं रियलिटी में आपकी लाइफ में वैल्यू एडिशन कर सकूँ। तो स्ट्रेंथ कि मैं हार्ड वर्किंग हूँ, उसको मैं यूज़ करूँगी अपने क्वालिटी कंटेंट को क्रिएट करने में, उस अपॉर्चुनिटी को यूज़ करूंगी मैं। इन दोनों को कंबाइन करके जो मेरा थ्रेट है कि पता नहीं मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं, जो यूट्यूब फैमिली है, उनकी लाइफ में मैं वैल्यू ऐड कर भी पाऊंगी कि नहीं, वो लोग रिलेट भी करेंगे कि नहीं कंटेंट से, उसको ओवरकम कर सकती हूँ और मुझे हैप्पी सब्सक्राइबर्स मिलते हैं। यानी कि अपनी स्ट्रेंथ और अपॉर्चुनिटीज़ को यूज़ करके अपने जो थ्रेट्स हैं उनको कम कर देना है। और ऐसे ही क्या करना है, हमें जो हमारी वीकनेस है उसको हमें कम कर देना है अपनी अपॉर्चुनिटीज़ को यूज़ करके। जैसे कि अगर मुझे फेयर है, पब्लिक स्पीकिंग से मुझे डर लगता है, ये मेरी वीकनेस है, तो उसके लिए हमें अपनी अपॉर्चुनिटीज़ की, मेरे पास पब्लिक स्पीकिंग के लिए और क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं जिससे कि मुझे डर लगता है। डिजायर्ड आउटकम है पब्लिक स्पीकिंग कि मैं कॉन्फिडेंटली बोल सकूँ, और हमारी वीकनेस क्या है यहाँ पे कि मुझे डर लगता है बोलने में। अपॉर्चुनिटी क्या है कि जहाँ जहाँ बोलने का मौका मिल रहा है, ऑफिस में बोलने का मौका मिल रहा है, कुछ प्रेजेंट करने का, आसपास में लोगों के साथ बात करने का मौका मिल रहा है, यूट्यूब पे वीडियोस क्रिएट करने का मौका मिल रहा है, तो उन अपॉर्चुनिटीज़ को यूज़ करके मैं अपने उस फियर को ओवरकम करूं। तो इस तरीके से हमें मैचिंग करनी है, अपनी स्ट्रेंथ एंड अपॉर्चुनिटीज़ को यूज़ करते हुए अपने थ्रेट्स को कम करना है और अपनी वीकनेस को ओवरकम करना है। मैचिंग के साथ ही हमें करना है स्पिनिंग, जिसमें कि हमें हमारे जो थ्रेट्स हैं और वीकनेस हैं उनको रीडिफाइन करना है, रीवैल्यूएट करना है अपॉर्चुनिटी और स्ट्रेंथ के फॉर्म में। जैसे कि अगर हमें करियर में ग्रोथ करनी है और हमें ऐसा लग रहा है कि जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गई है उसकी वजह से मेरे करियर सफ़र कर सकता है, ये थ्रेट हो गया एक तरह से, लेकिन उसको हम अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट कर सकते हैं खुद को अपग्रेड करने की, अपनी प्रोफाइल को अपग्रेड करने के लिए। हम एआई अगर सीख जाए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को कैसे यूज़ करना है, अपनी प्रोफेशन के साथ कैसे कंबाइन करना है, और जब हम उसको सीख जाएंगे तो वो हमारी स्ट्रेंथ बन जाएगा। तो इसी तरीके से जो भी हमारी वीकनेस है उनको अपॉर्चुनिटीज़ की तरह लिखना है, अब खुद को अपग्रेड करने की, उनको करके हमें फिर उसको अपनी स्ट्रेंथ बना लेना है। तो ये तो था सबसे पहला स्टेप self डिस्कवरी का, जिसमें कि हमको swot analysis करना है। सेकेंड स्टेप पे हमें आइडेंटिफाई करनी है अपनी वैल्यूज़। वैल्यूज़ का मतलब वो कि हम ज़िंदगी से क्या चाहते हैं, हमें क्या पसंद है, क्या नापसंद है, मतलब एक तरीके से ज़िंदगी जीने के हमारे क्या सिद्धांत है, हम ज़िंदगी से चाहते क्या है, ये हम यहाँ पर लिखेंगे। ये हमारी लाइफ को गवर्न करने वाले रूल्स होते हैं, हर किसी के होते हैं। जैसे किसी को झूठ बोलना बिल्कुल नहीं पसंद, उनको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं है कि कोई झूठ बोले। कई लोगों को आलस बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता, प्रोक्रास्टिनेशन बर्दाश्त नहीं होता, वो बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन लाइफ जीते हैं, बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड रहते हैं। कुछ लोगों को लाइफ में फ़न बहुत अच्छा लगता है। तो हमको जब हमारी लाइफ की जो गवर्निंग रूल्स हैं, जो हमारी वैल्यूज़ हैं, हम जब उनको लिख देते हैं तो उससे हमें एक लाइफ में क्लैरिटी मिलती है कि हम लाइफ में जो भी काम कर रहे हैं या जो भी हमारा एक्शन, जो भी हमारा बिहेवियर है, उससे हमें इनर लेवल पे सेटिस्फेक्शन मिल भी रही है कि नहीं। क्योंकि जब हम अपने कोर वैल्यू से डिस्कनेक्टेड होते हैं ना, कि हमको पसंद तो है ऑर्गेनाइज रहना, लेकिन हम ऑर्गेनाइज नहीं हैं, हम कुछ भी मैनेज नहीं कर कर चल रहे हैं, तो उससे हम कॉन्स्टेंटली स्ट्रेस में रहते हैं, हमेशा परेशान रहते हैं। ऐसे अगर हमें खुशी इस बात से मिलती है कि हम खुद को हेल्दी और फिट रखें और हम खा कुछ भी रहे हैं ऊट पटांग और बिल्कुल भी वर्कआउट नहीं कर रहे हैं, तो उससे हमें कभी भी इनर सेटिस्फेक्शन और हैप्पीनेस नहीं मिलेगी।
तो जो भी हमारे गवर्निंग रूल्स हैं लाइफ के, वो हमको आइडेंटिफाई करने हैं कि एग्जैक्टली वो क्या चीज़ें हैं जो मुझे खुशी प्रोवाइड करती हैं, जो मुझे एक सेंस ऑफ सेटिस्फेक्शन प्रोवाइड करती हैं। और आपको एक प्रॉपर लिस्ट बनानी है सारी वैल्यूज़ की, जिसमें कि आप ये लिखोगे कि आपको कैसा बिहेवियर पसंद है। और बहुत ईजी तरीका है इसका कि आपको दूसरों में कौन सा बिहेवियर पसंद आता है, तो वही आपकी वैल्यूज़ है, उनको आप लिखोगे। ऐसे ही आप अपनी प्रायोरिटीज़ आइडेंटिफाई करोगे कि मेरी लाइफ में प्रायोरिटी क्या है। अगर आपकी लाइफ में प्रायोरिटी फैमिली है, फैमिली की हैप्पीनेस है और आप उनको ही टाइम नहीं दे रहे होगे तो आपको कभी खुशी नहीं मिलेगी। जब आप ये आइडेंटिफाई कर लोगे कि अरे ये तो मेरी वैल्यू है कि मेरी फैमिली जो है वो हमेशा हैप्पी रहे, तो आपका अपने आप ध्यान जाएगा कि मैं कैसे टाइम निकालूं अपनी फैमिली के लिए, क्या करके मुझे बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। ये सब आपको जितनी चीज़ें आए ना दिमाग में वो सब एक लिस्ट बना लेनी है, जितनी मैक्सिमम से मैक्सिमम लिख सको। फिर उसको आपको कट शॉर्ट करना है सिर्फ टेन कोर वैल्यूज़ तक। टेन आपको उनमें से चूज़ करके लिखनी है, बाकी सब आपको हटा देनी है, इरेज कर देनी है। फिर उन जो टेन आपने फाइनल की हैं, प्रायोरिटीज़ हैं ये आपकी लाइफ पे, ये वो वैल्यूज़ हैं जिनके साथ आप कभी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते। इसके बाद आपको इसमें से जो टॉप थ्री प्रायोरिटीज़ हैं वो डिफाइन करनी है। तो टॉप थ्री जो इसमें से आप वैल्यूज़ निकालोगे ये आपकी कोर वैल्यू हैं जिनके से कि अलाइंड होने चाहिए आपके दिन के सारे एक्शंस, आपके सारे डिसीजंस, आपके सारे गोल्स, तभी आपको हैप्पीनेस मिलेगी लाइफ में। क्योंकि जो टॉप थ्री कोर वैल्यूज़ आपने चूज़ की हैं, प्रायोरिटाइज करी हैं, ये आपका real self है, जिनको कि अगर आप जीना शुरू कर दोगे उनसे अलाइंड रहकर, तो आप अपने ऑथेंटिक self के साथ कनेक्टेड रह के जियोगे। और जितना आप अपने ऑथेंटिक self के साथ कनेक्टेड रहोगे उतना ही आप ज़्यादा कॉन्फिडेंट रहोगे और उतने ही बेटर डिसीजंस भी आप लाइफ में लोगे। स्टेप थ्री पे आपको लिखना है कि आपकी लाइफ में आज तक की मेजर लर्निंग्स क्या हैं। हमको लाइफ में अलग अलग तरह के एक्सपीरियंसेस होते रहते हैं, कुछ अच्छे भी होते हैं, कुछ बुरे भी होते हैं, लेकिन जैसे जैसे टाइम जाता है हम उनको भूलते चले जाते हैं। और कई बार तो ऐसा भी होता है कि एक तरह की ही मिस्टेक हम बार बार रिपीट करते जाते हैं। लेकिन अगर आप लिख लोगे ना कहीं पे आपकी क्या मेजर लर्निंग्स हैं आपकी लाइफ में, लोगों से रिलेटेड या करियर के डिसीजन से रिलेटेड या अपनी हेल्थ से रिलेटेड या खुद से रिलेटेड, अपने बिहेवियर से रिलेटेड, वो सब आप जब लिख लोगे तो वो आपकी एक लाइफ बुक की तरह रेडी हो जाएगी। और क्योंकि हर किसी की लाइफ के एक्सपीरियंसेस अलग हैं, वैसे ही आगे की जर्नी भी अलग है, तो आप अपनी लाइफ की जो जर्नी है आगे की उसमें ज़्यादा बेटर डिसीजंस ले पाओगे जब आपके पास अपने पास्ट एक्सपीरियंस से लर्न की हुई एक लाइफ बुक रेडी होगी। नेक्स्ट आपको आइडेंटिफाई करने हैं अपने इमोशनल ट्रिगर्स, चाहे वो किसी भी तरह के इमोशंस हो जो कि आपको इमोशनली वीक बनाते हैं। इमोशंस आपको पहले तो ये लिखने हैं कि सबसे ज़्यादा कौन सा इमोशन है जो आप बहुत स्ट्रांगली फील करते हो, जिस समय कि आपको खुद के ऊपर कंट्रोल ही नहीं रह जाता बिल्कुल भी। आपको उनकी पढ़ाई करनी है कि वो इमोशंस आप इतने ज़्यादा स्ट्रांगली फील क्यों करते हो, क्योंकि जब आप वो ट्रिगर्स आइडेंटिफाई करोगे, उन इमोशंस की स्टडी कर लोगे आप खुद की, तो आप अपनी नीड्स एंड अपनी बाउंड्रीज को ज़्यादा अच्छे से सेट कर पाओगे और लोगों को भी कन्वे कर पाओगे, अपना ज़्यादा अच्छे से ख्याल रख पाओगे अपनी इमोशनल एंड मेंटल हेल्थ का। इसके लिए भी आपको एक step by step process follow करना है, जिसमें कि सबसे पहले तो आप अपने इमोशन का नेम लिखोगे, वो कौन सा इमोशन है जो आपको बहुत स्ट्रांगली फील होता है, या करेंटली अगर कोई सिचुएशन हुई हो तो उसमें जिसमें कि आपने बहुत स्ट्रॉन्ग कोई इमोशन फील किया था तो उसका नाम लिखोगे कि गुस्सा था, उदासी थी, डर था, वो क्या इमोशन था वो लिखोगे।
दूसरे में आप लिखोगे सिचुएशन, उसको डिटेल में एक्सप्लेन करोगे कि एग्जैक्टली क्या हुआ था जिसकी वजह से आपने इतने स्ट्रॉन्ग इमोशन को फील किया, जिसकी वजह से इतना ज़्यादा गुस्सा आ गया था आपको, जिसकी वजह से इतना ज़्यादा रोना आ गया था, इतने ज़्यादा उदास हो गए थे, इतना ज़्यादा आप डर गए थे। उस सिचुएशन को बहुत क्लियरली जितना डिटेल में हो सके आपको लिखना है, ताकि आपको क्लियर आइडिया, क्योंकि जब हम वो इमोशन फील कर रहे होते हैं ना, हमारी सोचने समझने की शक्ति एक्चुअल में ख़त्म ही हो जाती है, फिर हम नहीं समझ पाते सिचुएशन को। लेकिन जब आप उसको लिखोगे तो आप दूसरे पर्सन का पॉइंट ऑफ व्यू भी समझोगे और एग्जैक्टली क्या हुआ था, वो पिन पॉइंट क्या था जिसकी वजह से आपको वो इमोशन फील हुआ, वो आइडेंटिफाई कर पाओगे। इसके बाद आपको वन से लेकर टेन के बीच में अपने उस इमोशन को रेटिंग देनी है कि कितना इंटेंस था, कितना स्ट्रॉन्ग था वो इमोशन। वन से लेकर टेन पे आप किस लेवल पे आप कहते हो कि मुझे वो गुस्सा आया था, इमोशन आया था, वो एट लेवल पे था कि सेवन लेवल पे था कि टेन लेवल पे था कि बिल्कुल दिमाग ही फटने वाला था। उसके बाद नेक्स्ट आप लिखोगे फिजिकल सेंसेशंस भी, कि जब आप उस इमोशन को फील कर रहे थे तो आपको फिजिकली क्या फील हो रहा था, क्या आपका हार्ट रेट बहुत ज़्यादा बढ़ गया था या आंसू बहुत ज़्यादा आ रहे थे या आपके हाथ पैर कांपने शुरू हो गए थे या आपका हेडेक होना शुरू हो गया था, बॉडी गर्म होनी शुरू हो गई थी, पूरी बॉडी में आपको वाइब्रेशन फील हो रही थी, गूज बम्स आ रहे थे। ये फिजिकल सेंसेशंस भी आपको लिखनी है। उसके बाद आप करोगे ट्रिगर का आइडेंटिफिकेशन कि एग्जैक्टली वो क्या चीज़ थी जिसकी वजह से आपको गुस्सा आ गया था। क्या वो कोई ऐसा वर्ड था या वो कोई ऐसा पर्सन था या कोई ऐसी बात थी या कोई मिसअंडरस्टैंडिंग थी या फिर कोई एक्शन किसी पर्सन ने ऐसा किया था जिसकी वजह से आपको इतना स्ट्रॉन्ग इमोशन वो वाला फील हुआ। जब आप ऐसा करोगे तो आपको बिल्कुल क्लियरली पता चल जाएगा कि वो कौन सा आपका पेन पॉइंट है जिसकी वजह से आप इमोशनली इतने वीक हो जाते हो कि आपका खुद के ऊपर कंट्रोल नहीं रहता। इसके बाद आपको लिखना है अपना एक कमबैक प्लान कि इन फ्यूचर अगर आपको कोई दोबारा से सेम सिचुएशन ट्रिगर करती है, सेम वर्ड होता है, तो ऐसे में बिना अपनी इमोशनल हेल्थ को सफ़र कराए, बिना अपना आपा खोए आप कैसे बेटर तरीके से रिस्पॉन्ड करोगे। और ये खुद को पहचानने के लिए self discovery का एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, क्योंकि जब तक हम अपने इमोशंस के ट्रिगर्स को आइडेंटिफाई नहीं करते ना, तब तक हम रैंडमली हर कोई हमें कंट्रोल करता रहता है, जैसा कोई चाहे, जब कोई चाहे गुस्सा दिला दे, जब कोई चाहे हमें रुला दे, जब कोई चाहे हमें डरा दे, ऐसा ही होता चला जाता है। खुद का रिमोट कंट्रोल अपने हाथ में लेने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपने ट्रिगर्स को आइडेंटिफाई करें और एक बेटर तरीका निकालें सिमिलर सिचुएशंस में इन फ्यूचर उनसे डील करने के लिए। नेक्स्ट आपको अपना लर्निंग स्टाइल आइडेंटिफाई करना है कि आप ना किस तरीके से सबसे अच्छा सीख सकते हो। लर्निंग देखो हमारी लाइफ को बेटर करने के लिए, अपग्रेड करने के लिए, हमारी पर्सनल डेवलपमेंट के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है। जब तक हम कुछ नया नहीं सीखते रहेंगे तो हम आउटडेटेड हो जाएंगे एक दिन। अब वो नया सीखने के लिए भी हम रैंडमली नहीं कर सकते कि कोई और किसी ने क्लास ज्वाइन की हम भी उसके साथ चल पड़े। आपको खुद को ये समझना है कि मेरा लर्निंग का, कुछ नया सीखने का बेस्ट तरीका क्या है, मुझे मतलब कैसे मैं ज़्यादा अच्छे से सीख पाती हूँ, क्या वीडियोस के थ्रू सीख पाती हूँ या ऑडियोज़ के थ्रू सीख पाती हूँ या बुक्स पढ़ के सीख पाती हूँ या फिजिकली कोई वर्कशॉप या क्लास अटेंड करके सीख पाती हूँ। जब आप उस लर्निंग के मेथड को आइडेंटिफाई करोगे कि आपका लर्निंग स्टाइल क्या है, तो फिर आपको जो भी नया सीखना है वो सेम उसी डायरेक्शन में सीखना है और इधर उधर अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है। इससे फिर आप राइट तरीके से अपने स्किल्स एंड नॉलेज को अपग्रेड करना सीखोगे। And final and six step ये है कि आपको अपना जो बेटर वर्जन है उसको विजुअलाइज करना है।
आपका बेटर वर्जन आपको कैसा लगता है होगा, वो कैसे बैठती होगी, कैसे बात करती होगी, उसके अंदर क्या-क्या स्किल्स होंगे, वो प्रॉब्लम में अगर आए तो उससे कैसे डील करती होगी, सिचुएशन से कैसे डील करती होगी, वो लोग जिनके साथ आपको डील करना बहुत मुश्किल लग रहा है, जो आपका बेटर self, आपका हायर वर्जन आपको लग रहा है, वो उनसे कैसे डील करता होगा। जब आप उसकी एक एक डिटेल उसके बारे में, उसके बाल कैसे हैं, उसकी आंखें कैसी है, उसकी स्माइल कैसी है, वो बात कैसे कर रही है, उसके बारे में एनविजन करोगे, विजुअलाइज करोगे उसको, तो एक्चुअल में वो जो आपका बेटर वर्जन आपको लग रहा है ना, वो है आपके अंदर ही। आप फिर राइट गोल सेट कर सकोगे खुद को, अपने आप को वहाँ तक लेकर जाने के लिए, वहाँ अपने इनर self से, हायर self से कनेक्ट होने के लिए। क्योंकि हम अपने अंदर वही क्वालिटीज़ लेकर आना चाह रहे होते हैं जो असल में हमारे अंदर कहीं दबी हुई होती है। हमें उनको खोज कर निकालना है और वो तब होगा जब हम उनको पहचानेंगे कि असल में कौन सी हैं वो क्वालिटीज़ जो हम डेवलप करना चाहते हैं, ताकि हम फिर वो राइट गोल सेट कर सकें, राइट एक्शंस ले सकें अपने हायर self के साथ कनेक्ट होने के लिए, अपने ट्रू real self के साथ कनेक्ट होने के लिए। तो आपका बेटर वर्जन कोई आपसे अलग नहीं है, आपके अंदर ही छुपा हुआ है, जिसको कि right actions and right steps लेकर आपको रियल वर्ल्ड से मिलवाना है। तो इस वीडियो को क्रिएट करने के लिए मैंने ना बहुत मेहनत की है और अगर आप चाहते हो कि ऐसा ही क्वालिटी कंटेंट मैं आपके लिए लाती रहूँ तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करो और जितने भी लोगों के साथ हो सके इसको शेयर ज़रूर किया करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay blessed, stay smiling. नमस्ते।